हलो फिरंट्स क्या आपकी बच्चेदानी बाहर निकली रहती है और आपको चलने फिरने में समस्या आती है और आपको यह पूछना है या यह सोच रहें कि इसका इलाज क्या क्या संभव है तो अब आपके दिमाग में यह सवाल आ रहोगा कि इसका इलाज आखिर होगा कैसे तो मैं डॉक्र सूशीला सेन, गाइनिकलोजिस्ट और अपसिटेशन, आज आपको ये बताने जा रही हूं कि जो प्रोलैप्स के समस्या होती, यानि जो बच्चेदानी बाहर निकलाती है, उसको दुर्बीन से कैसे सेट किया जाता है, यानि कि प्रोलैप्स का ओपरेशन जरूरी नहीं है कि उसको निकाला ही जाए, जब तक कि उसमें कोई खराबी नहीं है, वो सिर्फ बाहर आ गई और डिस्प्लेस्मेंट हो गया, यानि कि उसका सपोर्ट स्ट्रक्चर कमजोर हो गया, जिसके वज़े से बच्चेदानी बाहर आ जाती है, तो उसका ये कता ही म बोला जाता है जिसको कि लेपरोस्कोपिक प्रोलैप सरजरी उसके दो स्पैसिफिक टरम से जिसको पेक्टोपेक्सी और सिक्रोपेक्सी के नाम से जना जाता है, ये दोनों ही टेक्निक्स ऐसी है कि जो दुर्बीन से आसानी से संभव है और बच्चेदानी को आराम से नॉ मेश बच्चेदानी के उपर फिक्स करी जाती अरिय उसके साथ में असपास का एकी होती एक वहां पह सो सेक्साइल एकले जाता है तो उस पे जाली को सेट कर दिया जाता है तो जिससें की बच्चेदानी नॉर्मल पोजीशन पर आ जाती है, जो कि नीचे की तरफ खिसक गई थी तो हमने उसके जो normal tissue था उसको support structure के रुप में जाली लगा कर उसको fix कर दिया है एक दूसरा तरीका होता है कि बच्चताने के पिछले हिस्से की तरफ match को fix किया जाता है और उपर पीछे जो read की अड़ी का हिस्सा होता है सेक्रम वहाँ पर उसे fix किया जाता है इसलिए उन टेक्निक्स को जनरली काम में नहीं लिया जाता है तीसरा तरीका होता है कि यदि आपको बच्चेदानी के अंदर कोई समस्या हो गई है जिससे कि बच्चेदानी के अंदर गांठ है या ब्लीडिंग का समस्या या और कोई समस्या है तो फिर uterus को पहले दुर्बीन से बाहर निकाल दिया जाता है या जो बच्चेदानी का ऑपरेशन किया जाता है इस्टेक्टमी वो किया जाता है फिर उसके बाद में जो बच्चेदानी का रास्ता रह जाता है वजाईना रह जाती है उसको फिर close करकर फिर वापस से उसको होते हैं से खांसने के साथ और चीकने के साथ यूरीन बाहर निकल जाता है तो वह भी दुर्बीन से संभव हुए जिसको की एसी ओए का ऑपरेशन बोलते हैं यानि की बर्च को लपो सस्पेंशन के नाम से जानते हैं तो एक कुछ नामल पोजीशन पर फिक्स किया जा सकता है और वह भी आसानी से दुर्बीन के द्वारा संभव है दूसरा यदि उसके अंदर को परेशानी है तो दुर्बीन से बच्चेदानी को निकालने के बाद वजाईना को भी नार्मल प्लेस पर सेट किया जा सकता है वह भी दुर्ब ना हो इसके साथ ही यदि आपको यह रिपीट अगर समस्या हुई है यानि कि आपने बचे दानी का ओपरेशन वजाइनल इस्ट्रेक्टमी का ओपरेशन होता है वो करवाया और उसके बाद ही समस्या क्रियेट हुई है तो भी उसका दूर्बीन से इलाज संभव है और दूर् दो दिन के अंदर अस्पताल से छुटी हो जाते जनरली हम लोग 24 गंटे के अंदर अंदर ही पेशन को उसके घर भेज़ देते और पेशन वाकिंग आता है वाकिंग ही जाता यानि अपने आप चलकर आते हैं चलकर जा सकते हैं सीडियां उतर चड़ सकते हैं नीचे उपर सकते हैं किसी प्रकार का परेज उन्हें नहीं बताया जाता खाना पीना इजली नॉर्मल जो पहले डाइट चल रही थी वही खाई जाती है उसमें कोई आल्टरेशन नहीं किया जाता तो पीशन बहुत कंफरटीबल रहते हैं उनको दर्द नहीं होता खाने का परेज नहीं सावाल है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखके पूछ सकती हैं हम आपके सावालों की जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नए जनकारी के साथ तब तक नमाद